दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, इतनी पारदर्शिता कब थी और इतनी साफगोई के साथ देश चल कब रहा था? खुले तौर पर लूटपाट हो रही है, खुले तौर पर हत्याएं हो रही हैं, खुले तौर पर हत्या करके गटर में डालने की स्थितियां भी हैं, खुले तौर पर पुलिस की खामोशी भी है, खुले तौर पर प्रशासन की कुंद पड़ती स्थितियां भी हैं, खुले तौर पर जज का तबादला भी है, खुले तौर पर राज्य के मुख्यमंत्री का राहत के तौर पर करोड़ों का ऐलान भी है, खुले तौर पर इस देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का तकरीबन ढाई किलोमीटर पैदल चलना भी है और खुले तौर पर सीटियां बजाती, हॉर्न बजाती, चेतावनी देती आवाजों के बीच पुलिस का मार्च करना भी मौजूद है। साठ हजार से ज्यादा पुलिसकर्मियों की मौजूदगी दिल्ली की सड़कों पर है, उसमें बीएसएफ के जवान भी हैं, सीआरपीएफ की मौजूदगी भी है और पुलिस अपने तौर पर अपनी रियाया को बार-बार इस बात का एहसास करा रही है, हम हैं तो मान लो ठीक है सब कुछ। ये कौन सी स्थितियां हैं और सब कुछ अगर खुले तौर पर हो रहा है तो फिर छुपा क्या है? छुपा हुआ है कि दरअसल अस्पताल की मॉर्चरी में पड़े हुए शव जो हैं वह उनके परिजनों को नहीं मिल पा रहे हैं। छुपा हुआ है कि जिन गलियों के भीतर आतंक ने नंगा नाच किया, खुले तौर पर आगजनी हुई, खुले तौर पर हत्याएं हुई, उन गलियों में जाने की हिम्मत इस देश के उन चौकीदारों की नहीं है जो ये बार-बार कहते हैं हम हैं तो मान लीजिए हम आपके सेवक हैं। ये कौन सी परिस्थितियां हैं जिसमें सब कुछ खुले तौर पर हो रहा है और बात आज कहां से शुरू की जाए? और इस खुले तौर की परिस्थितियों को दिखाने के लिए मौजूद मीडिया भी दरअसल देख पाता है सिर्फ पत्थर जो सबको दिखाई देता है, हत्याएं का आंकड़ा जो सबको सुना जा सकता है। वो उन घरों में नहीं झांकता है, उन आंसुओं को नहीं देखना चाहता है, आने वाले वक्त की स्थितियों को भांपना नहीं चाहता है, वो कोई आकलन, कोई एनालिसिस नहीं करना चाहता है जहां पर इस बात का एहसास हो कि मौजूदा वक्त में इतनी साफगोई के साथ सारा खेल हो रहा है और इस देश की आंखों पर पट्टी बांध दी गई है और उसे उभारने का काम मीडिया का है। कौन करेगा यह काम? आज हम बात कहां से शुरू करें? हमें लगता है बात की शुरुआत तो आज लोकतंत्र के सबसे बड़े पहरेदार न्यायपालिका से ही होनी चाहिए और इन सब के साथ खड़े उस संसद से होनी चाहिए जिस संसद को न्यायपालिका से भी ज्यादा अधिकार है। और संसद के भीतर अगर आप सर गिराने की स्थिति में सबसे ज्यादा और सबसे मजबूत हो जाएंगे तो न्यायपालिका भी घुटनों तले रेंगेगी। दिल्ली को नया पुलिस कमिश्नर मिल चुका है। तबादला नहीं हुआ है पुराने पुलिस कमिश्नर का, रिटायर्ड हो गए हैं। अमूल्य पाठक रिटायर्ड हो गए हैं। नए पुलिस कमिश्नर श्रीवास्तव जी ने कहा है जितने केस हैं और जिस तरीके से जो भी बात उनके सामने आएगी सबको बराबरी से देखा जाएगा।
जी, न्याय का यह साफगोई के साथ एक नया ऐलान है। तो बात तो हमें लगता है कि आज शुरू इसी बात से करनी चाहिए कि न्यायपालिका की स्थिति मौजूदा वक्त में इस देश की संसदीय राजनीति ने क्या बना दी है। सवाल सिर्फ इतना भर नहीं है कि इस देश के भीतर में एक हाईकोर्ट के जज ने यह फैसला दिया कि गवर्नेंस के तरीके ऐसे होते हैं, पुलिस को निर्देश दिया आपको इस तरीके से काम करना है, और यह भी जानकारी दी कि इस तरह के हालात किन स्थितियों में बन जाते हैं, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो। 24 घंटे के भीतर जो काम होना था, अब वह उसकी मियाद जो है बढ़ाते बढ़ाते 45 दिन कर दी गई है। और इन 45 दिनों के बाद जब हम आपसे रूबरू होंगे तो क्या दिल्ली का जिक्र होगा या किसी दूसरे शहर का जिक्र होगा? दिल्ली में हुई हत्याओं का जिक्र होगा या किसी दूसरे राज्य की हत्याओं का हम जिक्र कर रहे होंगे? दिल्ली के भीतर जिस तरीके से हेट स्पीच थी उसका जिक्र होगा या फिर यह देश की रवायत बन जाएगी और पता चलेगा सिस्टम यही है, हेट स्पीच ही है, तो आप क्या करेंगे? जी, अब जब chief justice Delhi high court के उन्होंने सुनवाई की तो उन्होंने कहा अब अगली सुनवाई 13 अप्रैल तक होगी और रियायत और सहूलियत पुलिस सरकार सबको दे दी। इसके मतलब क्या है और बात आज कहां से शुरू की जाए? जजों से ही बात शुरू करते हैं, क्योंकि इस देश के भीतर यह कोई पहला तबादला नहीं है जो जस्टिस मुरलीधर का रात में नोटिफिकेशन जारी करके किया गया। यह सामान्य इसलिए नहीं है क्योंकि अगर वो तबादला नहीं होता तो अगले दिन दोपहर में सुनवाई उन्हीं को करनी थी और फैसला भी उन्हीं को देना था कि दिल्ली पुलिस ने क्या किया। यह सामान्य तबादले की स्थिति इसलिए नहीं है क्योंकि तबादले की तारीख अगर 12 फरवरी को ऐलान की गई थी तो उस दिन तीन जस्टिसों के अलग-अलग हाईकोर्ट से तबादले होने थे, लेकिन नोटिफिकेशन सिर्फ मुरलीधर जस्टिस का हुआ है। यह कोई सामान्य बात नहीं है, लेकिन यह सामान्य स्थिति है और साफगोई और पारदर्शिता के साथ सामान्य स्थिति है, क्योंकि यह कोई पहला तबादला तो नहीं है। इस देश में अलग-अलग तरीके से आपके जहन में बहुत सारे जस्टिस आएंगे जिनको लेकर आप कहेंगे वाकई दुखी तो वह भी थे और सत्ता तो निर्णय ले रही थी। हमें लगता है आज बहुत लंबी फेरिस्त में ना जाएं, जस्टिस लोया की हत्या या जस्टिस लोया की मौत को जहन में रखिएगा और उसके समानांतर जरा स्थिति को समझने की कोशिश कीजिएगा। यह कोई पहला तबादला नहीं है। जिस जस्टिस ने अपनी संवेदनशीलता दिल्ली को लेकर दिखाई, अगले दिन एक दूसरे चीफ जस्टिस ने उस संवेदनशीलता को एक कठोरात्मक तरीके से गवर्नेंस के चादर तले ढक दिया। कौन ठीक है कौन गलत है, आप आने वाले वक्त में किस चीज के अभ्यस्त हो जाएंगे ये आप तय कीजिए। लेकिन आइए जरा सिलसिला शुरू करते हैं और इस सिलसिले के लिए कुर्सी की पेटी बांधने की जरूरत नहीं है, सिर्फ दिमाग खोले रखने की जरूरत है।
आपके जहन में एक नाम आएगा जस्टिस विजया के तहिल रमानी का। यह मद्रास हाईकोर्ट में हुआ करती थी। मद्रास हाईकोर्ट काफी बड़ी है। इनका तबादला झटके में मेघालय मेघालय हाईकोर्ट कर दिया गया, जहां पर सिर्फ दो जजेस होते हैं और सबसे छोटी हाईकोर्ट के तौर पर उसकी पहचान है। जिक्र 28 अगस्त 2019 का कर रहे हैं। लेकिन इनका तबादला क्यों किया गया? यह विरोध कर रही थी, फिर भी तबादला किया गया। क्या इसलिए किया गया क्योंकि गुजरात दंगों से जुड़े बिल्किस बानो का केस आपको याद है? बिल्किस बानो का केस कोई नहीं भूला होगा। उस केस को जब 2017 मई में जस्टिस तहिल रमानी सुन रही थी तो उन्होंने ना सिर्फ 11 दोषियों की उम्र कैद की सजा को बरकरार रखा, बल्कि जो पांच पुलिस अफसर थे और जो डॉक्टर्स थे, जिन डॉक्टरों ने गलत रिपोर्ट दी थी और जिन पुलिस वालों ने गड़बड़ी की थी इस बिल्किस बानो गुजरात दंगों से जुड़े केस में, उसको रियायत देने का जिक्र जो इससे पहले हुआ था, उस फैसले को इन्होंने पलट दिया था। यानी 18 लोगों को सजा सुना दी गई थी। भारी पड़ा यह फैसला। उसके बाद याद कीजिए जस्टिस अकिल कुरैशी, ये बंबई हाईकोर्ट के जज थे और त्रिपुरा हाईकोर्ट में इनका तबादला कर दिया गया। यह तारीख है 5 सितंबर 2019 की। लेकिन इनका भी तबादला क्यों किया गया और यह भी क्यों गुस्से में थे कि क्यों उन्हें मंजूर नहीं करने थे? दरअसल एक वक्त यह गुजरात हाईकोर्ट में जज थे और जब जज थे तो उस समय उनके सामने सोहराबुद्दीन इनकाउंटर का मामला आया था। यह जिक्र हम सन 2010 का कर रहे हैं। और इसी फैसले पर मौजूदा वक्त में जो देश के गृह मंत्री अमित शाह, उनको दो दिन की पुलिस हिरासत में भेजने का फैसला लिया गया था। इसी फैसले के बाद उन्हें यह भारी पड़ा। जस्टिस जयंत पटेल, यह कर्नाटक हाईकोर्ट में और इलाहाबाद इनका ट्रांसफर, और यह तारीख है 5 सितंबर 2017। यह कर्नाटक हाईकोर्ट के पूर्व जज थे, फिर इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया 25 सितंबर 2017 को। 10 महीने रिटायरमेंट के बाकी थे। इन्होंने कहा ऐसे मौके पर क्यों तबादला करना चाहते हैं, लेकिन बहरहाल, लेकिन सवाल है इन्होंने क्या किया था। इन्होंने दरअसल जस्टिस पटेल जब गुजरात हाईकोर्ट में जज हुआ करते थे उस वक्त एक्टिंग चीफ जस्टिस का पद भी इन्होंने संभाला था और उस समय जस्टिस पटेल ने ही इशरत जहां इनकाउंटर, जी गुजरात से जुड़ा है, इशरत जहां इनकाउंटर केस को सीबीआई से जांच कराने का आदेश इन्होंने दिया था। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें कि आप कह सकते हैं कि इनका तबादला क्यों किया गया और जस्टिस मुरलीधर को हम क्यों देखें, कैसे देखें। इस फेरिस्त में अलग-अलग जगहों पर 15 दिन के भीतर सरकार ने कॉलेजियम से जस्टिस मुरलीधर की जो सिफारिश मांगी, लेकिन कई सिफारिशें सालों से पेंडिंग पड़ी है, यह भी जहन में रखिए। और ये 15 दिनों के भीतर ना सिर्फ सिफारिश मांगी बल्कि रात के 11 बजे ट्रांसफर कर दिया गया। जो पेंडिंग पड़ी सिफारिशें हैं उन फेरिस्त में एक बड़ी लंबी लाइन है। Advocate PV Kunhikrishna, advocate SV Shetty, advocate M Y Arun advocate, C Ismailias, justice Vikram Nath, ये सभी अलग अलग तरीके से किनको कहां पर जज बनाना है, किसको जज को ट्रांसफर करना है, ये सारी चीजें आंखों के सामने है। और ऐसा भी नहीं है कि ये पहले 16 जजों का इस देश में ऐसे हालातों में ट्रांसफर किया गया है जो अपने तौर पर एक पहचान है। इन जजों को लेकर आपके दिमाग में इमरजेंसी का वक्त जरूर आना चाहिए, क्योंकि इमरजेंसी के दौर में भी 25 जून 2075 से लेकर 21 मार्च दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तानवे तक, नाइन्टी सेवन, पचहत्तर से सेवेंटी सेवन तक की स्थिति के दौर में जब देखिएगा तो 1976 एक ऐसा काल था जहां से लगभग 17 हाईकोर्ट के जजों का ट्रांसफर किया गया था। इमरजेंसी तो नहीं है, बिल्कुल नहीं है। फिर इन स्थितियों के भीतर झांकिएगा तो हमने जो एक लिस्ट निकाली, इस देश के लगभग 4 आईएएस ने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देते वक्त उन्होंने इस गवर्नेंस को लेकर और मौजूदा वक्त के उन स्थितियों की तरफ इंगित की स्थिति कि देखिए मुश्किल हो रही है और ये सरकार के कामकाज के तरीके ऐसे हैं। लगभग 41 आईएएस लेवल के जो सीनियर मोस्ट थे उनका तबादला इधर से उधर इस रूप में किया गया। उन 41 आईएएस कुछ बोलने की स्थिति में नहीं आते हैं, लेकिन गाहे बगाहे ऑफ द रिकॉर्ड इस बात का खुले तौर पर जिक्र करते हैं, वो सरकार के अनुकूल नहीं थे। इस देश के भीतर सीवीसी पर नियुक्ति, सीबीआई में की नियुक्ति या किसी भी ऐसी स्वायत्त संस्था के तौर पर जिसकी नियुक्ति होती है वो सरकार के करीब क्यों हो जाता है, या फिर वह उस संस्थान की स्वायत्तता, उसके संवैधानिक हकों का जिक्र क्यों नहीं करता है। दरअसल ये एक ऐसी परिस्थिति है धीरे धीरे बनती चली जा रही है जिसमें संवेदनशीलता, आपकी भावनाएं, आपके एहसास खत्म होते हैं और जो टेलीविजन स्क्रीन पर रेंगते हुए आपके सामने चलते हैं उसमें इस बात का एहसास नहीं होता है कि दरअसल कोई मरा है, किसी की हत्या हुई है, उसको लिए कानून उसके लिए नहीं था, उसके लिए इस देश का कोई इंस्टीट्यूशन काम नहीं कर रहा था। इसीलिए जब जीटीबी हॉस्पिटल, जो दिल्ली का गुरु तेग बहादुर हॉस्पिटल है, उसके बाहर तकरीबन एक लंबी कतार है। मरने वालों की तादाद दिल्ली में उनचालीस है या चालीस है, इसको लेकर अभी बहस चल रही है। लेकिन हमें लगता है कि जिनकी पहचान हो गई वह फेरिस्त भी सरकार के जरिए सामने आई है। लेकिन अस्पताल के भीतर जब झांकिएगा और डॉक्टरों से बात कीजिएगा, इस लेकर बात कीजिएगा कि दरअसल इनकी मौत कैसे हुई, तब वो कई बातों का जिक्र करेंगे। किसी के माथे में गोली लगी है, बड़ा मुश्किल होता है दूर से माथे पर निशाना साध पाना। जिन्हें गोली लगी है उन्हें और चोट भी लगी है, पीठ और पेट पर जबरदस्त चोटें लगी है। इस बात का जिक्र वहां पर जो डॉक्टर्स की अपनी डायरी है उसमें भी है। कौन मार रहा था, कैसे मार रहा था, ये कौन लोग थे, क्या उसी मोहल्ले के लोग थे? जी नहीं, यह भी बात सामने नहीं आ पा रही है कि दरअसल वो सब लोग एक ही मोहल्ले में रहने वाले थे और झटके में हिंदू मुस्लिम दंगे के तौर पर चीजें उभर कर आ गई। तो फिर क्या बाहर से लाए गए थे? क्या बाहर से लाके एक स्थितियाँ पैदा की गई थी? क्या ऐसी स्थितियों के बीच में पुलिस भी एक टूल बनकर रह गई? गवर्नेंस इस दौर में उस उन्मादी लोगों के साथ खड़ी हो गई। यह कौन सी स्थिति थी? हमें लगता है एक एक करके एक बार फिर जरा दिमाग को शून्यता से निकालिए और एक स्थिति यह देखिए। यह पहली स्थिति है जहाँ पर इस राज्य के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal कहते हैं, हम सुविधा और रियायत देना चाहते हैं, हम आपको पैसे देंगे। उसमें मौत की कीमत भी तय है, उसमें घायल की कीमत भी तय है, उसमें जो अपंग हो गया यानी कोई अंग बर्बाद हो गया उसकी कीमत भी तय है, जो घर जला दिए गए पूरी तरह ढा दिए गए उसकी कीमत भी तय है, जो बड़ी तादाद में घरों में डैमेजिंग हुई है, मेजर डैमेजिंग हुई है उसकी की कीमत तय है, माइनर डैमेज की भी कम है तो कीमत तय है। हॉस्पिटल और दिल्ली पुलिस के जरिए जो आंकड़े निकल कर आए, हमने उसे जोड़ने का प्रयास किया एक दौर में कि चलिए इस दृष्टि से देखें जहाँ संवेदनशीलता उस मॉनेटरी एस्पेक्ट में हो जाए, मोनेटाइज कर दिया जाए इस देश के भीतर दंगे, हिंसा, हत्या, खूनी एस्पेक्ट सबको अगर मोनेटाइज कर दिया जाए तो दिल्ली सरकार को कितना पैसा देना पड़ेगा। उसका अपना पैसा नहीं है, टैक्स पेयर का ही पैसा है, हमारा आपका ही पैसा है। इस देश में किसी सरकार के पास अपना पैसा कुछ नहीं होता है, सब कुछ हमारा ही पैसा होता है। जरा समझने की कोशिश कीजिए, हमने जब जोड़ना शुरू किया तो पता चला कि लगभग 55 करोड़ रुपए, चौवन करोड़ पैंसठ लाख रुपए दिल्ली सरकार को बांटने होंगे। इसका मतलब यह है कि अगर 38 की मौत हुई है, जो उनचालीस, अड़तीस की मौत में दो व्यक्ति माने जा रहे हैं कि वह नाबालिग हैं, उनके नाम भी हम आपको बतलाएँगे। अगर 36 लोगों को 10 लाख रुपए दिए जाएँ तो वह होंगे 3 करोड़ 60 लाख। जो घायल है उन्हें दिए जाएँ, उनकी कीमत बैठ जाती है, जो 5 लाख के हिसाब से जो आप देने जा रहे हैं उनकी कीमत भी अलग-अलग तरीके से आंकेंगे तो जो गंभीर रूप से आया, आंक, आ, ग-, घायल हैं और जो हल्के तरीके से घायल हैं, इन सब के बीच जब जाएँगे तो वह भी लगभग 5 से 6 करोड़ का हिस्सा बन जाता है। जो गंभीर तौर पे जो घायल हैं उनको 5 लाख दिया जाएगा, लेकिन एक शख्स जो दिल्ली पुलिस का है उसको 1 करोड़ रुपए मुआवजे के तौर पर दिल्ली सरकार ने नियम बना लिया तो ऐलान कर दिया। इसके अलावा 400 घर पूरी तरह से डैमेज हुए हैं, इनको जब 5 लाख रुपए के हिसाब से देंगे तो 20 करोड़ रुपए आप देंगे। जो मेजर रूप से डैमेज हुए हैं ऐसे तकरीबन 600 घर हैं, इनको आप 2.5 लाख के हिसाब से देंगे तो 15 करोड़ देंगे। जो माइनर डैमेज है इनकी तादाद तकरीबन 2000 से ज्यादा घरों की है, इनको 15,000 रुपए आप देने वाले हैं, इनकी कीमत 3 करोड़ रुपए होगी। और जो अनइंश्योर्ड कमर्शियल यूनिट है इसको भी 5 लाख देने का जो जिक्र है उसमें तकरीबन अंठावन ऐसी यूनिट आई है, यानी 2 करोड़ 90 लाख उनको भी देंगे। सब जब जोड़ने लगिएगा तो 55 करोड़ रुपए लगभग दिल्ली सरकार को बांटने होंगे।
यही ज़िम्मेदारी है, यही स्थिति है इस देश के भीतर की। क्योंकि चौरासी के दंगों का जब आप ज़िक्र करते हैं तो ये 36 साल पहले का ज़िक्र करते हैं। और 36 साल पहले उन्नीस सौ चौरासी से पहले जब और पहले आप सैंतीस साल पहले चले जाएँगे तो इस देश में आजादी और विभाजन का दर्द था। दिल्ली में कत्लेआम उन्नीस सौ सैंतालीस में भी देखा गया, उन्नीस सौ चौरासी में भी देखा गया। और ये खुले तौर पर चीजें जिस रूप में हो रही थी, लेकिन उसमें एक आस्था, एक उम्मीद था इस देश में एक सिस्टम होगा। लेकिन 2020 तक आते आते वो सिस्टम गायब हो गया। जुडिशरी गायब है, गवर्नेंस गायब है, इंस्टीट्यूशंस के काम करने बंद हैं, मीडिया की आँखों के भीतर सिर्फ आंकड़े हैं या उसे सड़क पर रेंगते हुए अपनी रिपोर्टिंग में ध्वस्त घर दिखाई देते हैं, उन आँखों और उस रुदन के पीछे जाने की स्थिति में वो नहीं है। तो हमें लगा कि आज आपको उससे भी जोड़ें और जरा समझने की कोशिश कीजिएगा, जिन नामों को निकल के आई हैं उन नामों में कौन-कौन है, कैसे कैसे है। लगभग 30 नामों की पहचान हुई है, 30 मौत की पहचान हुई है। इन मौतों के साथ 38 बच्चे जो हैं अपने पिता को खो चुके हैं, अपने पतियों को महिलाओं ने खोया है, उनकी तादाद तकरीबन 34 है जिन अड़तीसों की हुई है हत्या। उनकी स्थिति क्या होती है, वो किन परिस्थिति में रहेंगे, क्या इस राज्य की ज़िम्मेदारी होगी, हम कौन सी स्थिति उनको देंगे, इसके भीतर झांकने के लिए एक एक नाम पे गौर कीजिए। एक एक नाम भी पढ़ेंगे, उम्र भी बताएँगे और यह भी बताएँगे वो उसको कैसे किस रूप में मारा गया। मोहम्मद यूसुफ बावन बरस का कारपेंटर था, गोली लगी मारा गया, उसके सात बच्चे हैं। मशरूफ अली तीस साल का, भजनपुरा में रहता है, बिजली की दुकान है, उसके दो बच्चे हैं। अम्मान सीलमपुर में रहता है, यह caa का विरोध कर रहा था, यह सत्रह बरस का लड़का है, इसको पांच लाख ही मिलेंगे इसके परिजनों को, क्योंकि नाबालिग है। जो बालिग है उसको दस लाख मिलेंगे। संवेदनाओं को छोड़ दीजिए। शाहिद अलवी चौबीस बरस का ऑटो ड्राइवर है, चार महीने पहले ही उसकी शादी हुई और पत्नी प्रेग्नेंट है। मुदस्सिर खान पैंतीस साल का है, ऑटो ड्राइवर है, दो बच्चे हैं, मारा गया, पेट में जबरदस्त निशान है और माथे पर गोली है। मोहम्मद फुरकान बत्तीस साल का है, यह शादी के बक्से डिजाइन करता है और इसकी लड़की चार साल की है, लड़का तीन साल का है। मेहताब इक्कीस बरस का, यह कंस्ट्रक्शन वर्कर है, एक बच्चा है। परवेज आलम पचास बरस का, यह मोटर गैराज में काम करता है, इसके पेट में गोली लगी है। अशफाक हुसैन बाईस साल का इलेक्ट्रीशियन है, ग्यारह फरवरी को ही इसकी शादी हुई है, उसकी पत्नी मॉर्चरी के बाद खड़ी थी अपने पति का शव लेने के लिए। इज्तिमा खान चौबीस साल का है, वेल्डिंग मशीन बनाने वाला है, तीन साल की बेटी है, डेढ़ साल का बेटा है, नहीं पता है, पिता नहीं आए। जाकिर छब्बीस साल का है, वेल्डर है, सर में गोली लगी है, पेट में चोट। अधिकतर लोगों के सर में गोली लगी है। गोली दूर से इतने निशानची हत्यारे हैं या नजदीक से गोली मारी गई है, यह डॉक्टरों ने नहीं बताया, लेकिन चोट के निशान बहुत जबरदस्त है पीठ और पेट पर। कुछ की तो पांव की पसलियां तक टूट गई हैं, कुछ की हाथों की पसलियां टूटी हैं। मुशर्रफ 35 साल का यह ड्राइवर, इसके 3 बच्चे हैं। अमीर और हाशिम 30 साल का और 17 साल का, दोनों भाई हैं, दोनों ओल्ड मुस्तफाबाद में रहते हैं, दोनों मारे गए हैं। अनवर 58 साल का पोल्ट्री फार्म चलाता है, इसकी 2 बेटियां हैं, शादी करानी है। मुबारक अली <coughs> 35 साल के पेंटर हैं, 3 बच्चे हैं। मोहम्मद इरफान 32 साल के मजदूर हैं, 2 बच्चे हैं। सुलेमान 22 साल के, ये लुहार का काम करते हैं। मोहम्मद शाबान यह वेल्डिंग शॉप में काम करते हैं, 22 साल के हैं। अकबरी बुजुर्ग महिला है, घर में आग लग गई तो ये उस आग में जलकर मर गई। और बेटे की गारमेंट का धंधा, गारमेंट की वर्कशॉप पहले मंजिल पर थी, नीचे से आग लगी और उसकी मौत हो गई अकबरी की। नाम पे मत गौर कीजिएगा, इस देश में नाम पर गौर बहुत किया जाता है और पोशाक पे बहुत गौर किया जाता है, हमले तभी साधे जाते हैं। लेकिन उसके ठीक समानांतर में आलोक तिवारी भी मारा गया है, 24 बरस की उम्र है, कामगार है, फैक्ट्री में काम करता है, इसके 2 बच्चे हैं। राहुल ठाकुर 23 साल का है, सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा था, भजनपुरा में रहता है, पिता आरपीएफ में ऑफिसर है, मारा गया। दिनेश कुमार 35 साल का है, ड्राइवर है, इसके 2 बच्चे हैं। विनोद कुमार 50 साल का है, घोड़ा गांव में रहता था, 2 बच्चे हैं, मॉब ने हमला किया, यह बाइक पर जा रहा था, इसका दोस्त बचकर निकल गया, यह मारा गया। वीरभान 48 साल का है, बिजनेसमैन है, एक बच्चा है 22 साल की, एक लड़की है 15 साल की, घर की स्थिति नाजुक है। दीपक कुमार 34 साल का है, फैक्ट्री में कामगार, झिलमिल कॉलोनी में रहता था, वहीं की फैक्ट्री में काम करता था, उसका एक बेटा और एक बेटी है। नहीं पता है कि पिता 34 साल के दीपक कुमार मर चुके हैं। राहुल सोलंकी 26 साल का सिविल इंजीनियर है, प्राइवेट कंपनी में काम करता है और पत्नी की शादी और परिवार उसकी शादी यानी पत्नी से मिल रहा था जिससे शादी होने वाली है, अप्रैल में शादी थी। वो महिला भी वहां मिली मॉर्चरी के बाहर। रतन लाल 42 साल के, 3 बच्चे हैं, दिल्ली पुलिस में काम करते थे, हर कोई जानता है। अंकित वर्मा इंटेलिजेंस ब्यूरो में थे, हर कोई जानता है, इनका शव उस गटर में मिला है, 25 साल के थे। संजीव ठाकुर 32 साल के, वेल्डिंग यूनिट में काम करते थे, 2 बच्चे थे। इन सारी फेरिस्त, इन सारे मरने वालों की स्थिति के भीतर का सच यह है कि लगभग 28 महिलाएं के सामने एकदम घुप अंधेरा है, उन्हें नहीं पता है वो किस रूप में जिंदगी जिएंगी। 38 बच्चों को भविष्य की कोई जानकारी नहीं है। और एक बड़ी तादाद मिली जब उनको हमने गिनना शुरू किया जो अलग-अलग अस्पताल में दिल्ली में थे, तो उसमें लगभग 52 लोग मिले जो कि अपने परिजनों के शव लेने के लिए पहुंचे थे या देखने पहुंचे थे कि कहीं उनके परिजन भी उन शव में तो तब्दील नहीं हो गए हैं, क्योंकि किसी को पता ही नहीं है इस दौर में।
कि मारे गए हैं या गायब हैं, लापता हैं, गिरफ्तार, तो हर कोई पहले, सबसे पहले पुलिस के पास नहीं जाता है, अस्पताल में जाता है और मॉर्चरी में जाता है। जो मरे गए हैं उनके शवों को देख रहा है। ये दिल्ली है साहब, देश की राजधानी है। और शव देने से पहले वहां पर जो मॉर्चरी में बैठा हुआ शख्स है वो कहता है पहले आईओ आएगा, यानी पुलिस का अफसर आएगा, वो सारी बातों को नोट करेगा तो ही हम शव दे सकते हैं। वो कह रहा है मेरे भाई का शव है, वो कह रही है मेरे पति का शव है, जी नहीं, वो आएगा तब देंगे। और बाकी शव जो ढके हुए हैं उसमें अगर आपके पास, हर कोई अपने परिजनों की तस्वीर लेकर चल रहे हैं। 500 से ज्यादा लोग डिटेन्ड हैं या गिरफ्तार हैं दिल्ली में, 48 से ज्यादा एफआईआर दर्ज हो चुकी है दिल्ली में। और जो काउंसलर आम आदमी पार्टी का है जिसकी छत से पूरा का पूरा जखीरा मिला है और इस बात का जिक्र है कि उसने किस तरीके से दंगों में आग लगाने की कोशिश की, वो शख्स कहां है कोई नहीं जानता। एक शख्स जो शाहरुख के नाम से प्रचलित हुआ था, पता चला कि उसका नाम शाहरुख नहीं है, कुछ और है। नाम पे मत जाइएगा, फिर हम बोलेंगे कुछ और नाम है तो आप सोचिएगा क्या नाम है, नाम बता दीजिए। वह भी गिरफ्तार नहीं है। कहां है पुलिस, कहां है गवर्नेंस, कहां है सरकार? उन गलियों के भीतर से जो रिपोर्टिंग निकलकर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर चलती है, दरअसल वह उस स्थिति को जतलाती और बतलाती है जो पुलिस चाहती है, जो गवर्नेंस चाहती है, जो इस देश के सरमाएदार नेता हैं वह चाहते हैं। उनके स्थिति, घर के भीतर की परिस्थितियों को आकलन करना एक दर्द अरविंद kejriwal का है, जहां वो 55 करोड़ रुपए एक संभावित राशि है ये, जिसमें हमने जो डाटा कलेक्ट किया है उसके हिसाब से पता चलता है, वह उसे बांटकर हो सकता है इस बात को सोचे कि उन्होंने अपना धर्म निभा लिया। पुलिस अब सक्रिय हो गई है, जगह-जगह मार्च कर रही है, वो सोच सकती है कि अब तो शांति आ गई है। लेकिन सवाल है, क्या यह देश एक ऐसी परिस्थिति में धीरे-धीरे जा रहा है जब कहां सब कोई साफगोई और ऐलानिया तौर पर इस बात को बताने की स्थिति में आ गए हैं कि अब इस देश में ऐसा ही चलेगा? क्योंकि इस देश के भीतर का सच यह है कि इस लोकतंत्र के भीतर में लगभग इस देश के 20 करोड़ मुसलमानों के वोट कोई मायने नहीं रखते हैं, उनकी राजनीतिक हैसियत कोई मायने नहीं रखती है। यह एक सच है। और दूसरा सच यह भी है कि इन परिस्थितियों से तंग आकर अब हिंदू समाज के भीतर भी एक सवाल है कि क्या आने वाले वक्त में वो क्या करे इस देश को लेकर। एक लकीर से बड़ी लकीर खींची जा रही है तो उस बड़ी लकीर की दिशा में जाए, फिर उससे बड़ी और लकीर खींची, सब कुछ तो चल रहा है। आज पर्यटन को लेकर दिल्ली सरकार का एक शुभारंभ होने वाला है, लोग उसमें खो जाएंगे। ट्रंप चले गए, उसके बाद कोई दूसरा राष्ट्राध्यक्ष आ गया, कल उसकी अगवानी राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री कर रहे थे, कुछ लोग उसमें खो जाएंगे। एक उद्घाटन होगा, एक परिस्थिति आएगी और इन सब के बीच हो सकता है कहीं कोई दूसरी आग की आवाज आपको सुनाई दे।
आपको भागलपुर दंगे याद हैं? गोभी ऊपर उगा दी गई थी, खेतों में शवों को गाड़ दिया गया था। और उस वक्त की रिपोर्टिंग 1988-89 का जिक्र आपसे कर रहे हैं। उस मल्लिका बेगम, उसके पांव काट दिए गए थे, पति को मार दिया गया था, वो किस अवस्था में थी ये पूरी दुनिया ने उस समय समझा था, देखा था। चौरासी के दंगों में किस तरीके से गले में टायर लटका दिए जा रहे थे। 2002 में गुजरात में नाम देख देख कर उन जगहों पर किस तरीके से शटर में छेद करके पेट्रोल अंदर डाल के दुकानों में आग लगाई जा रही थी। सब कुछ देखा गया है, लेकिन उस दौर की मीडिया की रिपोर्टिंग भी देखी है आप। वो सारी रिपोर्टिंग देखते देखते जब आप दिल्ली की रिपोर्टिंग पे पहुंचेंगे तो आपकी आंखें पत्थर हो चली होंगी, कान आपका शून्य हो चला होगा, क्योंकि ऐसी रिपोर्टिंग आपने देखी नहीं जिसमें सिर्फ पत्थर दिखा, जो कैमरा दिखा रहा है वही कहा जा रहा है, यानी दिमाग काम नहीं कर रहा है। वो देखिए पुलिस का, पुलिस जा रही है, वो देखिए आग लगी हुई है, वह देखिए पिकेट जला दिया गया है, वह देखिए किस रूप में फायर ब्रिगेड जा रहा है या किस रूप में वहां पर पेट्रोल पंप में आग में झोंकने की कोशिश की गई, वह देखिए, वह देखिए। लेकिन जो दिखाई दे रहा है उसके भीतर झांक कर कोई एनालिसिस मीडिया क्यों नहीं कर पा रहा है कि ये एक ऐसे तंत्र की तरफ बढ़ती हुई लोकतांत्रिक स्थिति है जिसमें सत्ता जब चाहे, जैसे चाहे, जिसे चाहे उसे ही अपने लिए एक टूल बनाएगी। हर किसी को नोटिस दिया जा रहा है, हर किसी को जानकारी दी जा रही है। आपने भी कहा है, आपने भी हेट स्पीच की है, लेकिन जो हेट स्पीच खुले तौर पर ऐलानिया जंग के साथ होती है उस दिशा में 45 दिन का वक्त मांग लिया गया है। अब 13 अप्रैल को सुनवाई होगी। जुडिशरी की साख अगर खत्म हो जाती है, गवर्नेंस अगर कुंद पड़ती हुई दिखाई देती है, पुलिसिया अंदाज में अगर आपको भरोसा नहीं हो पाता है, तो इस देश का नागरिक क्या करे? ये सबसे बड़ा सवाल मौजूदा वक्त में है। और एक ऐसा सन्नाटा उस पूरे इलाके में है जो ईस्ट दिल्ली और नॉर्थ ईस्ट दिल्ली है, जो एक लंबी फहरिस्त है, मोहल्ले दर मोहल्ले आप घूमते चले जाइए, एक अजीबोगरीब सन्नाटा है। उस सन्नाटे के भीतर इस बात को लेकर गुस्सा नहीं है कि हमें न्याय क्यों नहीं मिल रहा है, जी नहीं, इस बात को लेकर भी आक्रोश नहीं वहां नजर आएगा आपको कि दरअसल उनके साथ जो हुआ वो क्यों हो गया। ये एक स्वतः स्थिति है जिसमें लोगों ने मान लिया है कि यह स्थिति होनी थी। यह गजब की स्थिति है और एक तरह की खामोशी लोगों में है। बहुत शालीनता के साथ बताने की स्थिति में बाप है कि बेटे, बेटा गंवा चुका है, बच्चे और पत्नी हैं जो बोल रहे हैं कि पिता की हत्या हो गई है, शालीनता से बोल रहे हैं। गजब की स्थिति है। ऐसा सन्नाटा आपने कभी देखा नहीं होगा। यह कोई पर्यटन का हिस्सा नहीं है जहां पर आप जाएंगे, लेकिन वहां पर जिस स्वायत्त संस्थानों की मौजूदगी उनके भीतर कोई उम्मीद जगाती, इस बात का एहसास जगाती कि नहीं आपके साथ हम खड़े हैं, वो चीज अगर गायब हो जाएगी तो क्या होगा। गजब का डर है, गजब का खौफ है।
जो सुनाई देता है, जो दिखाई देता है, उसमें सिर्फ आपको चंद रिपोर्टर्स के हंगा तेज आवाज सुनाई देगी और आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। ये कौन सी स्थिति है? इस सन्नाटे को भेदने के लिए आपके पास क्या है? और आप जब सारी चीजों को ध्वस्त कर देंगे तो आपके पास क्या बचेगा? आप दिखाते हैं, देखिए ये चिकन की दुकान है, ये फल वाले की दुकान है, ये चावला बुक सेंटर है, यहां पर राजधानी राजधानी स्कूल हो या किताबों की दुकान हो या चिकन की दुकान, कोई बख्शा नहीं गया, सबको बराबर का न्याय हुआ है। जिस तरह से मौजूदा पुलिस कमिश्नर ने कहा है, सबको बराबर तरीके से देखा जाएगा। यानी शिक्षा, दीक्षा, समझ सारी चीजें गायब है। तो ऐसे में एक सवाल यह है कि अगर दंगे होते हैं, हिंसा होती है और उसमें सीधे तौर पर अगर स्टेट ही खड़ा नजर आ जाए, सत्ता ही खड़ी नजर आ जाए, तो आप क्या करेंगे और हम क्या करेंगे? स्टेट का मतलब वो तमाम इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिन इंस्टीट्यूशंस के जरिए एक भरोसा और उम्मीद होती है, तभी चेक एंड बैलेंस के साथ एक कॉन्स्टिट्यूशन हमारे सामने है जिसके जरिए देश चलता है। लेकिन अगर वही अपराधी है तो फिर मतलब बहुत साफ है, आप अपराधी नहीं होंगे तो मारे जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।